With another videos. दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इफ़ आप WordPress में error establish a database connection this इस तरह की आपको एरर मिलती है, सो, आप किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। हम जो है स्टेप बाय स्टेप सब कुछ देखेंगे और जो भी प्रॉब्लम होगी उसको शॉर्ट करेंगे। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ सबसे पहले आपके पास में फाइल मैनेजर या एफ टी पी का एक्सेस होना चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए, राइट। सो इसके लिए आ, हम क्या करेंगे, सबसे पहले जाएंगे इसके जो फाइल मैनेजर मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। इफ़ आपके पास में कुछ और है तो आप यूज़ कर सकते हैं, फाइल मैनेजर या कोई और, ठीक। सो अभी मैं यहाँ से जा रहा हूँ, अभी आपको ओपन करना होगा जो कि डब्ल्यू पी कॉन्फिग फाइल है, और इसमें जाने के बाद हमें सारा डेटाबेस का जो कनेक्शन होगा proper user name and password and host name, ये सब कुछ देखना होगा, राइट। सो फॉर that मैंने आपको टेस्टिंग पर्पज से मैंने यहाँ पे यूज़र नेम माइट भी यहाँ पे रॉन्ग रखा हुआ है, आप देखेंगे तो मैंने <coughs> सॉरी इसको सही किया। अब इसको मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद इसको चेक करते हैं कि डेटाबेस कनेक्शन जो एस्टेब्लिश एरर थी वो गई या नहीं गई, राइट। ये चली गई दोस्तों, ये शॉर्ट हो गई। और इस तरह से कोई भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जब आप आ, काम कर रहे होंगे तो आप मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में, डेफिनेटली मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सके, राइट। उसके साथ साथ में मैं आपको बता दूं, इफ़ आप कोई डोमेन और होस्टिंग कोई देख रहे हैं तो आपको सबसे बेस्ट लगेगा Domainracer, मेरे मैंने अभी तक यूज़ किया है। Basic plan, personal plan, different different plan है यहाँ पे, आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इसको परचेस कर सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पे लाइट स्पीड के साथ में एस एस डी मिल रही है, एस एस एल सर्टिफिकेट है, आपको फ्री मिलेगा, twenty four into seven support है, एस ई ओ के टूल्स मिलेंगे। तो ये सारी सर्विसेज इसकी फ्री हैं। कुछ चीज़ें आपको इस प्राइस रेंज में आप अपना बाई कर सकते हैं, बहुत ही चीप प्राइस है आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। और आपको लगता है कुछ और भी डाउट है जो कि अभी हम डिस्कस कर रहे थे WordPress से रिलेटेड, तो आप मुझे बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.